हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम बात करेंगे kanisth sahayak परीक्षा की, इसकी मेरिट को डिस्कस करेंगे। ठीक है, जो kanisth sahayak की परीक्षा आपकी 5 मार्च को हुई है, ठीक है, इसी महीने। तो देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कुछ क्वेश्चन की जो अभी तक ऐसे लग रहे हैं कि श्योर उसमें गलत दिए हुए हैं आंसर की में। ठीक है, जैसे एक छपेली वाला है तो उसमें तो देखो कुछ ने उसका आंसर गीत किया था और कुछ ने उसका नृत्य किया था। अब आयोग ने नृत्य दे दिया, ठीक है ना। तो इस प्रकार के प्रश्न में अब क्या कहा जा सकता है। एक ताल वाला भी क्वेश्चन है तो उस पर भी मेरे हिसाब से लगाना चाहिए, है ना, क्योंकि जो, अ, आंसर आयोग ने दिया है लिंग ताल या लिंगा ताल, वो जो है चमोली में ही है। ठीक है, फिर एक जो दो क्वेश्चन मैं आपको श्योर बता रहा हूँ जो बिल्कुल गलत ही दिए हुए हैं, अगर उसमें आपको नंबर मिले हैं अभी तो वो रिवाइज्ड जब आंसर की होगी या जब, अ, टाइपिंग के लिए नाम आएगा उस समय जो आन-, वो आएगा, ठीक है, मेरिट आएगी, तो उस समय वो आंसर जो है चेंज हो जाएँगे। तो जो एक क्वेश्चन है 2011 जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसमें ईसाइयों की जनसंख्या सबसे कम है, है ना। तो आयोग ने आंसर दिया है बिहार, जबकि उसका सही आंसर क्या है, हिमाचल प्रदेश, है ना। क्योंकि जो आयोग ने देखो आंसर दिया है वहाँ पे आयोग ने परसेंटेज के हिसाब से जो है वो पॉइंट ले लिया, क्योंकि बिहार में है zero point one two percent, Himachal में है जीरो पॉइंट वन एट, है ना। अब बिहार की जनसंख्या तो देखो 9-10 करोड़ है, उसका तो पॉइंट वन टू परसेंट भी लेंगे तो वो बहुत ज़्यादा है, जबकि हिमाचल की जनसंख्या केवल 70 या 71 लाख है, तो उसका पॉइंट वन एट भी बिहार से काफ़ी कम आ रहा है। तो इसका श्योर जो आंसर है वो हिमाचल प्रदेश है, ठीक है ना। दूसरे क्वेश्चन की हम बात करें तो इसमें अगर किसी ने हिमाचल किया है तो उसको ज़रूर उसमें आपत्ति लगानी पड़ेगी, है ना, लगानी चाहिए, नंबर आपको मिल जाएगा। और अगर किसी ने बिहार में तुक्का लगाया था और उसने नंबर जोड़ रखे अपने, तो वो नंबर उसका हटा देना। दूसरी बात करते हैं क्वेश्चन एक और जो श्योर क्वेश्चन आपका वही है उत्तम प्रकार का लोहा, तो ये इसका आंसर हो जाएगा मैग्नेटाइट, ठीक है। इसका आंसर आयोग ने दे दिया हेमेटाइट, जबकि मैग्नेटाइट जो है वह purest form of iron ore है जिसमें 70% से ज़्यादा लोहा मिलता है, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन भी श्योर इसमें गलत दिया हुआ है। इन दो क्वेश्चन पर पूरी तरह आपत्ति लगाई जा सकती है। जिसने हेमेटाइट लगाया था और उसका सही हो गया और वो उसको सही में मान रहा है तो वो ना माने उसको। मान लो किसी के 60 हो गए हैं तो वो 59 से भी नीचे हो जाएगा, क्योंकि सवा नंबर आपका कटता है। अब बात करते हैं हम पदों की संख्या की, ठीक है। kanisth sahayak में जो पदों की संख्या लगभग बता देते हैं तो कुल आपके 445 के लगभग पद हो रहे हैं, और इसमें सामान्य की बात करें तो 130 पद हैं, ठीक है। और एससी के लगभग हो गए 90, एसटी के इसमें बहुत कम पद हैं 8, ओबीसी के 72 हैं, ईडब्ल्यूएस 24 है, महिलाओं के लिए 92 पद हैं 92, और पीएच दिव्यांगजन के लिए 9 है। इसके अलावा कुछ जैसे अनाथ के लिए होते हैं वो बहुत कम है, वो भी 2 2 4 4 सब है। तो मुख्य पद ये हो गया आपके।
अब देखो हम इस मेरिट की जब तुलना दूसरी मेरिट से करेंगे, जैसे एक पिछला kanishth sahayak है जो 2020 का है, है ना, तो वहाँ पे पदों की संख्या क्या है, 380 के लगभग है जनरल में, और यहाँ पर आप देख रहे हो 130, ठीक है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो, मतलब वहाँ पे तीन गुना थे यहाँ के जनरल की post, है ना, क्योंकि जिस क्रम में पद हैं उसी क्रम में आयोग तीन गुना जो है अभ्यर्थी बुलाता है, ठीक है। तो वैसे तो किसी भी मेरिट की तुलना नहीं कर सकते हम, क्योंकि वो पेपर का लेवल अलग था, ये पेपर का लेवल जो है अगर मैं बताऊं तो पिछले चार पाँच सालों में लगभग जितने भी पेपर हुए उन सब में ये सबसे अच्छा ही पेपर कहा जाएगा लेवल के हिसाब से, ठीक है। तो पेपर का लेवल तो अच्छा खासा था, है ना। अब देखो मैंने कई बच्चों से फीडबैक भी लिया, कुछ ने मुझे कमेंट करके भी बताया, किसी ने यूट्यूब में भी कमेंट किया है, किसी ने पर्सनली भी किए। तो अभी तक जो मुझे नंबर मिले, देखो एक, एक तो तुमने उनके टॉपर के नंबर जो रहते हैं, राहुल नेगी के नंबर देखे होंगे, इकहत्तर दशमलव में कुछ है। दूसरे हमारे जानने वाले जो वन दरोगा में भी सेलेक्ट थे तो उनके सिक्सटी एट हैं, है ना। सिक्सटी थ्री वाले का भी मेरे को मैसेज आया है, सिक्सटी फाइव का आया है, ठीक है, सिक्सटी टू पॉइंट फाइव का आया है, अट्ठावन वाले सत्तावन वाले तो काफ़ी हैं। तो इसका मतलब देखो साठ से ऊपर वाले ही पाँच सात को तो मैं जान रहा हूँ, ठीक है ना। तो इसका मतलब, और जो इस बार ऐसा भी नहीं है कि राहुल नेगी से ऊपर वाले भी मिल रहे हैं, तो जबकि पुराने वाले kanishth sahayak में क्या थे, वही टॉपर थे, 83 के लगभग थे उनके, उसमें वही टॉपर थे, उनसे ज़्यादा किसी के नहीं थे। लेकिन यहाँ पे उनसे भी ज़्यादा बच्चे कुछ बता रहे हैं, तो हालांकि वो ज़्यादा नहीं होंगे, दस पंद्रह मान लो, ठीक है, जो उनसे भी ऊपर होंगे दस पंद्रह होंगे, क्योंकि जितनी हाई मेरिट होती है वहाँ पे तेज़ी से गिरती है, उसके बाद मेरिट क्या है एकदम से डाउन होती है, मतलब फिर वहाँ पे ज़्यादा स्टूडेंट होंगे। अब देखो जो मैं अपना बता रहा हूँ, मेरे, मुझे जो लगता है कि भाई जनरल में कहाँ तक आ जाएगा, ठीक है ना, 130 पद है, तो आपके मतलब 400 बंदे मान लो, 400 लोग जनरल के बुलाए जाएंगे टाइपिंग के लिए, ठीक है। तो अगर आप मान रहे हो कि भाई, उम, मैं आपको बता देता हूँ इसमें अब कितना है, जो मुझ-, मुझे लगा है देखो कि 62 प्लस, ठीक है, जनरल में बता रहा हूँ बासठ प्लस मुझे लग रहा है कि इनका हो जाएगा, ठीक है ना। और बाकी महिला में लगभग अट्ठावन, ठीक है, एससी में पचपन के आसपास, एसटी के लिए लगभग अट्ठावन ही है, क्योंकि एसटी में तो पद ना के बराबर है, जो एसटी बच्चे अच्छे होंगे पढ़ने में वो जनरल की सीट काट देंगे, बाकी एसटी की केवल आठ सीट है। फिर ओबीसी का है, ओबीसी का है सिक्सटी के लगभग, ठीक है, उससे बहुत ज़्यादा देखो डिफरेंस, ये जो जनरल का है ईडब्ल्यूएस और ओबीसी बहुत ज़्यादा अंतर इसमें नहीं होता है, ठीक है, तो लगभग वही रहता है, फिर दो नंबर मान लो, ढाई मान लो नीचे जनरल से। ईडब्ल्यूएस भी साठ ही लगाए मुझे, पीएच का पचास बावन भी जा सकती है देखो, और एक्स आर्मी मैन की भी फिफ्टी टू फिफ्टी टू, ठीक है। तो टोटल पोस्ट के हिसाब से बात करें तो तेरह सौ या चौदह सौ को टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। केवल जनरल की बात करें तो लगभग चार सौ हो रहे हैं, है ना। तो मुझे जो लगा है वो मैंने आपको बताया है। अब किसी को मेरिट थोड़ा हाई भी लग सकती है, लेकिन देखो क्योंकि स्टूडेंट मिल रहे हैं, उनके नंबर आ रहे हैं, तो ऐसा भी नहीं है कि किसी के आया ही नहीं है इस पेपर में, है ना। तो आए हैं बच्चों के नंबर, हालाँकि पेपर भी अच्छे खासे इस तरह का था, ठीक है ना। तो इसलिए मेरे हिसाब से ये है, क्योंकि जिन बच्चों ने देखो ये मैथ रीजनिंग मिला के छः नंबर था, तो जो मैथ रीजनिंग वाला होगा तो वो चार या पाँच या छः इतने में से लाएगा, ठीक है, चार पाँच छः सही करके आ जाएगा वो, ठीक है ना। करंट इवेंट्स भी जिन्होंने पढ़ा था तो उनका सत्तर से अस्सी परसेंट करंट इवेंट वो करके आया। हालाँकि जीएस का लेवल इसमें अच्छा खासा था, काफ़ी गलत हुए हैं बच्चों के, ठीक है ना। तो अब बाकी यही मेरा इसमें अनुमान है, ठीक है। तो आप अपना बता सकते हैं कि आपको क्या लगता है।